Hello friends, welcome to BPSC DARPAN. आज हम लोग यहाँ पर Bihar Current Affairs का सेकेंड पार्ट का स्टडी करेंगे, जिसमें हम क्वेश्चन नंबर 51 से लेकर के 100 तक का स्टडी करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में उससे आगे स्टडी करेंगे। तो चलिए हम टाइम वेस्ट किए बगैर अपना स्टडी स्टार्ट करते हैं। और आप लोग एक से लेकर 50 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट वन अपलोड हो चुका है, यदि आप नहीं देखें तो उसे एक बार ज़रूर देख लें। उत्तर Bihar का सबसे बड़ा सिनेमा हॉल फोर स्टार, जिसे 24 मई 2024 को नष्ट या डिमोलिश कर दिया गया, यह किस जिले में अवस्थित थी? तो यह आपके जो है पूर्णिया जिले में अवस्थित फोर स्टार सिनेमा हॉल था, जिसे डिमोलिश कर दिया गया है 24 मई 2024 को। फोर्ब्स द्वारा जारी अंडर थर्टी एशिया सूची में Bihar के किस बेटी को मस्तिष्क और संज्ञा संज्ञानात्मक विज्ञान के अध्ययन पर उसके शोध के लिए इस सूची में शामिल किया गया है? तो वह है सपना सिन्हा, जो Bihar से हैं, Bihar की बेटी है। Bihar के किस जिले में Bihar के अब तक का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट लगाया गया है? यह Bihar के बांका जिले में Bihar का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट लगाया गया है। गंगा सहित उसकी पंद्रह सहायक नदियों को प्लास्टिक प्रदूषण से मुक्त करने के उद्देश्य से प्लास्टिक मुक्त भविष्य की ओर नामक पहल Bihar सहित कितने राज्यों में आयोजित किया गया है? तो यह Bihar सहित सात राज्यों में आयोजित किया गया है और इस कार्यक्रम का नाम है प्लास्टिक मुक्त प्लास्टिक मुक्त भविष्य की ओर। यह सात राज्यों में आयोजित किया गया है और इसका मुख्य उद्देश्य है गंगा और उसके पंद्रह सहायक नदियों को प्लास्टिक प्रदूषण से मुक्त करना। नवीनतम घोषणा के अनुसार Bihar की सबसे बड़ी खेल प्रतिभा खोज प्रतियोगिता का आयोजन राज्य के कितने सरकारी स्कूलों में किया जाएगा? तो यह राज्य के अड़तीस हजार से अधिक सरकारी स्कूलों में इसका आयोजन किया जाएगा। पंद्रह से उन्नीस मई 2024 तक आयोजित इंडिया स्किल्स 2023-24 प्रतियोगिता में Bihar के युवाओं द्वारा जीते गए पदकों का कौन सा मिलान सत्य है? आपको मिलान देखना है। यहाँ पर देखते हैं, तीन स्वर्ण पदक Bihar ने जीता है, एक रजत पदक ये भी सही है, और तीन कांस्य पदक है ये भी सही है। टोटल सात मेडल Bihar ने जीता है इंडिया स्किल्स 2023-24 प्रतियोगिता में। ठीक है, तो ये तीनों ही सही है, तो आंसर होगा ऑप्शन डी, सभी सत्य हैं। Bihar ने टोटल सात मेडल जीते हैं, जिसमें तीन स्वर्ण, एक रजत और तीन कांस्य ब्रॉन्ज मेडल।
तेरह मई 2024 को Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी का निधन हुआ है। बताएं कि किस वर्ष भारत सरकार ने उन्हें राज्यों के वित्त मंत्रियों के एम्पावर्ड कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया था। मतलब Bihar के उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी जी का तेरह मई 2024 को निधन हो चुका है और उसे किस दिन या किस वर्ष के लिए कह सकते हैं कि भारत सरकार ने राज्यों के वित्त मंत्रियों की जो एम्पावर्ड कमेटी होता है उसका अध्यक्ष बनाया था। तो यह 2012-13 के लिए उन्हें राज्यों के वित्त मंत्री के एम्पावर्ड कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया था। Bihar की किस बेटी का चयन अंडर ट्वेंटी भारतीय महिला वॉलीबॉल टीम में हुआ है, जो पिछले 50 वर्षों में अंडर ट्वेंटी भारतीय महिला वॉलीबॉल बॉलीवुड टीम में शामिल होने वाली Bihar की पहली महिला खिलाड़ी बनी हैं? तो यह है खुशी कुमारी। खुशी कुमारी पिछले 50 वर्षों में अंडर ट्वेंटी जो भारत की महिला वॉलीबॉल टीम है उसमें जगह बनाने वाली पहली महिला बन चुकी हैं। तो याद रखें कि Bihar से यह पहली है, तो यह इम्पोर्टेंट बन जाता है Bihar बेस्ड एग्जाम के लिए। हालिया घोषणा के अनुसार किस राज्य के सरकारी स्कूलों, खास करके बाढ़ प्रभावित जिलों के विद्यालयों में तरनताल यानी स्विमिंग पूल बनाए जाएंगे? तो यह Bihar के स्कूलों में ऐसा होगा, Bihar के स्कूलों में स्विमिंग पूल बनाए जाएंगे। शंघाई चीन में आयोजित राष्ट्रीय तीरंदाजी विश्व कप 2024 के स्टेज वन में Bihar के किस जिले के प्रियंका ने दो पदक जीता? मतलब Bihar के किस जिले की प्रियंका है जिन्होंने तीरंदाजी में अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाजी विश्व कप जो 2024 में शंघाई चीन में हुआ है उसमें दो पदक जीतने वाली Bihar की यह प्रियंका किस जिला से है? तो यह याद रखिए यह बेगूसराय जिला से है। परिवहन विभाग की हालिया रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2023 में देश में हुई वाहनों की बिक्री में से कितनी प्रतिशत बिक्री Bihar में हुई है? तो Bihar में 5.38 प्रतिशत बिक्री हुई है वाहनों की। Bihar व देश के पहले डिजिटल भिखारी के रूप में पूरे भारतवर्ष में प्रसिद्धि हासिल करने वाला, जिसका हाल ही में निधन हो गया है, वह कौन थे? तो वह राजू प्रसाद जी थे, जिन्होंने Bihar ही नहीं भारत के पहले डिजिटल भिखारी थे, जिनका कुछ ही दिन पहले निधन हो गया है। उनका नाम है राजू प्रसाद।
कहाँ आयोजित तीन दिवसीय नेशनल कालाजार उन्मूलन कार्यक्रम की समीक्षा बैठक में Bihar मॉडल की काफ़ी सराहना की गई? रांची झारखंड में आयोजित तीन दिवसीय नेशनल कालाजार उन्मूलन कार्यक्रम में Bihar का जो कालाजार से निपटने वाली Bihar मॉडल था उसे बहुत ज़्यादा सराहना की गई है। किस वर्ष तक विकसित भारत बनाने की दिशा में नीति आयोग ने राज्यों से सुझाव मांगा है, जिसके लिए Bihar जून 2024 के बाद केंद्र को अपना विजन डॉक्यूमेंट सौंपेगा। Bihar जो अपना डॉक्यूमेंट सौंपे सौंपेगा, अब अभी तक मतलब कह सकते हैं जून 2024 में सौंप ही चुका है, वो वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक के लिए। भारत सरकार ने अपना टारगेट रखा है कि वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक हम विकसित भारत बनाएंगे। इसी तरह Bihar सरकार भी अब विकसित भारत में अपना योगदान देने के लिए और विकसित Bihar बनाने के लिए अपना जो है सो कह सकते हैं डॉक्यूमेंट या अपना विजन भारत सरकार को या कह सकते हैं नीति आयोग को, मुख्य रूप से नीति आयोग को सौंपेगा, जिसमें Bihar को भी विकसित Bihar और भारत के विकास में Bihar के योगदान को बताने के लिए उन्होंने अपना डॉक्यूमेंट सौंपेगा। यह विकसित Bihar 2027 तक के लिए। तेईस मई 2024 को भगवान महात्मा बुद्ध की दो सौ अट्ठावनवीं जयंती मनाई गई। बताएं कि बुद्ध के पहले गुरु कौन थे? तो बुद्ध के पहले गुरु थे अलार कलाम। अलार कलाम भगवान बुद्ध के पहले गुरु थे। हाल ही में जारी वार्षिक Times Higher Education Young University Ranking 2024 में Bihar के किस संस्थान को विश्व में एक सौ पंद्रहवां और देश में चौथा स्थान मिला है? तो वह है आईआईटी पटना। आईआईटी पटना को विश्व में एक सौ पंद्रहवां स्थान और देश में चौथा स्थान मिला है Times Higher Education Young University Ranking 2024 में। हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार भारत के राज्यों में एड्स से पीड़ित मरीजों की संख्या के आधार पर कौन सा मिलान सत्य है? तो इसमें तीसरा स्थान पर Bihar है, यह सही है। Bihar तीसरे स्थान पर है। एड्स की मात्रा, एड्स की जो पेशेंट है उसकी सबसे ज़्यादा संख्या के मामला में तीसरा सबसे ज़्यादा एड्स की मरीज Bihar में है। किस राज्य सरकार ने राज्य में अवैध खनन को रोकने के लिए एवं अवैध रूप से बालू की ढुलाई पर रोक लगाने के लिए वाहनों में 20 इंच की लाल रंग की चौड़ी पट्टी अनिवार्य किया है?
तो वह राज्य Bihar है। Bihar में जैसे कि आप जानते हैं, खनन माफिया ट्रक में या गाड़ी में आवश्यकता है ज़्यादा वजन डाल देते हैं, जितनी एक फिक्स लिमिट है उससे ज़्यादा वजन या उससे ज़्यादा बालू भर के ले जाते हैं, जिसकी से रोकथाम के लिए, जिसको रोकने के लिए, बालू माफिया की इस हरकत से बचने के लिए Bihar सरकार ने 20 इंच की लाल पट्टी, चौड़ी पट्टी उन्होंने दिया है कि इस पट्टी को आप ट्रक पर एक लाइन मार्क के रूप में लगाएंगे, जिससे उससे ज़्यादा आप उसमें बालू भर ना सके। Bihar में सरकारी स्कूली बच्चों को अब सप्ताह में एक दिन मंगलवार को मिड डे मील में गर्म दूध भी मिले पीने को मिलेगा। बताएं कि पूरी भारत में मिड डे मील योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत में मिड डे मील योजना की शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। गया अवस्थित बोधि वृक्ष का 15 मई 2024 को विधिवत रूटीन हेल्थ चेकअप किया गया। बताएं कि बोध गया में बोधि वृक्ष अपने वंश की किस पीढ़ी का है? तो यह पांचवी पीढ़ी का है और यह कई बार एग्जाम में Bihar base BPSC, Bihar SSC, Bihar दरोगा या कई अदर एग्जाम में भी एसएससी, यूपीएससी टाइप के एग्जाम में भी यह क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। तो इसे याद रखिए, यह पांचवी पीढ़ी का पेड़ है। यहाँ पर एक चीज़ और मैं बता दूं कि बोधि वृक्ष जो बोध गया में है उसे हर साल उसका एक, जिस तरह से हम अपना रूटीन चेकअप करवाते हैं शरीर का, उस तरह से इस पेड़ का भी रूटीन चेकअप होता है। North Bihar north Bihar power distribution company ने मुजफ्फरपुर जिले में सात नए विद्युत पावर सब स्टेशन बनाने का निर्णय लिया है। बताएं कि Bihar राज्य विद्युत बोर्ड का गठन किस वर्ष किया गया था? Bihar राज्य विद्युत बोर्ड का गठन उन्नीस सौ अट्ठावन में किया गया था। Bihar सरकार ने सभी सरकारी स्कूलों के बच्चों को एक यूनिक आईडी देने की घोषणा की है। इस पर विशेष जानकारी एकत्र करने के लिए Bihar शिक्षा विभाग के अधिकारियों की टीम कहाँ गई थी? यह चेन्नई गई थी। कहने का मतलब है कि Bihar सरकार अपने स्कूली बच्चों को एक यूनिक आईडी देगी, एक नंबर दे देगा, ठीक है, और इस किस तरह से इस प्रोसीजर को पूरा किया जाए, उसकी रूपरेखा कैसी होगी, तो इसके सीखने के लिए, इसकी ट्रेनिंग के लिए कह सकते हैं, इसकी जानकारी जुटाने के लिए Bihar सरकार की टीम चेन्नई गई थी।
नरेंद्र मोदी Bihar की राजधानी पटना में रोड शो करने वाले देश के पहले प्रधानमंत्री बने हैं। नरेंद्र मोदी कब पहली बार भारत के प्रधानमंत्री बने थे? यह भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि यह 26 मई 2014 को भारत के में भारत के प्रधानमंत्री बने थे पहली बार। 26 मई 2014 को इसे याद रखें। क्यों इसे याद रखने की क्यों ज़रूरत है, उसके दो रीजन हैं। एक रीज़न जो अब उन्होंने यहाँ पर देखा है, लिखा है, वो कोई खास रीज़न तो नहीं है, फिर भी उसे देख लें कि पटना में रोड शो करने वाले यह भारत के पहले प्रधानमंत्री बन गए हैं। लेकिन ये मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है कि ये बात जानने की कि नरेंद्र मोदी पहली बार भारत के प्रधानमंत्री कब बने हैं, यह डेट आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। इसके पीछे रीज़न ये है कि जवाहरलाल नेहरू के बाद नरेंद्र मोदी ही पहले व्यक्ति हैं जो लगातार तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं। और इस वजह से यह एक इम्पोर्टेंट पॉइंट बन जाता है कि पहली बार यह कब सत्ता में आए थे, यह कब प्रधानमंत्री बने थे, इसलिए यह डेट पूछा जा सकता है। तो उसे याद रखेंगे 26 मई 2014। हालिया जारी आदेश के अनुसार किस राज्य के विश्वविद्यालय में राज्यपाल के बिना अनुमति के नए पाठ्यक्रम शुरू नहीं किए जाएंगे? तो यह राज्य भी Bihar है। Bihar के किसी भी विश्वविद्यालय में, यूनिवर्सिटी में राज्यपाल के पूर्व अनुमति के बिना कोई नया पाठ्यक्रम नहीं शुरू किया जा सकता है। उस कार्यक्रम का नाम क्या है जो 28 मई 2024 को पटना में आयोजित किया गया, जहां बिहारी व्यंजनों को प्रमोट किया गया? तो उसका कार्यक्रम का नाम था पंगत। पंगत कार्यक्रम पटना में आयोजित हुआ 28 मई 2024 को, जिसमें बिहारी व्यंजनों को प्रमोट किया गया। याद रखेंगे पंगत। Bihar के किस जिले के प्रसिद्ध रंगकर्मी प्रसाद रत्नेश्वर को नाट्य संवर्ग अभि अभिनय में विशिष्ट योगदान के लिए नटराज कला सम्मान 2024 से सम्मानित किया गया? यह है पूर्वी चंपारण के। याद रखेंगे पूर्वी चंपारण के प्रसिद्ध रंगकर्मी प्रसाद रत्नेश्वर को जैसे नाट नटराज कला सम्मान 2024 से सम्मानित किया गया है। कोई भी यात्री के चलती ट्रेन से गिर जाने, किसी हादसे में शिकार होने पर कोई मुआवजे का तभी हकदार होगा जब उसके पास टिकट होगी। कहने का मतलब किसी भी यात्री को रेलवे की ओर से मुआवजा तभी मिलेगा जब ही वो ट्रेन की वजह से या ट्रेन के एक्सीडेंट में, ट्रेन से गिर कर के या किसी भी वजह से उसकी मृत्यु होती है या उसे क्षति पहुंचता है, वह इंजर्ड होता है, तो उसे रेलवे मुआवजा तब देगी जब उसके पास टिकट होगी।
ये यह फैसला कौन सा कोर्ट दिया? यहाँ पर कहना है टिकट नहीं रहने पर रेलवे मुआवजे का भुगतान नहीं कर सकता। यह फैसला किस उच्च न्यायालय ने अपने एक फैसले में सुनाया है? तो आप कमेंट्स करके भी बता सकते हैं ऐसा फैसला कौन सा कोर्ट दिया है। तो पहले मैं बता ही देता हूँ, यह फैसला दिया है पटना हाई कोर्ट ने। यह पटना हाई कोर्ट का फैसला है कि यदि किसी के पास रेलवे की टिकट नहीं है, ट्रेन टिकट नहीं है, बिना टिकट के वो यात्रा या, यात्री यात्रा कर रहे हैं और उसके बाद ट्रेन में किसी भी तरह का दुर्घटना उसे हो जाता है तो रेलवे मुआवजा देने के लिए बाध्य नहीं है। ऐसा फैसला पटना हाई कोर्ट ने दिया है। 6 से 8 मई 2024 तक तीन दिवसीय भोजपुरी महोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो भोजपुरी महोत्सव का आयोजन पोर्ट लुइस मॉरिशस में किया गया है। इस क्वेश्चन को भी आप वीवीआई करके याद रखें, क्योंकि यहाँ पर आपको कन्फ्यूजन हो सकता है और ये क्वेश्चन कन्फ्यूजन की ही वजह से पूछा जा सकता है। भोजपुरी महोत्सव 2024 कहाँ आयोजित किया गया है, आपसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है। यहाँ पर तो आपको तीन फॉरेन का नाम दिया है, एक भारत की। यदि आपसे दो भारत की और दो विदेशों की नाम डाल दें तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो याद रखें, उसे याद रखना जरूरी है कि भोजपुरी महोत्सव 2024 पोर्ट लुइस मॉरिशस में हुआ है। मॉरिशस की राजधानी पोर्ट लुइस में। एक मई 2024 को पटना के प्रसिद्ध सर्जन डॉक्टर नरेंद्र प्रसाद का निधन हो गया। उन्हें किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? उसे 2015 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। देखिए, यहाँ पर एक क्वेश्चन को दूसरी टाइप से भी पूछा जा सकता है कि नरेंद्र प्रसाद का निधन हाल ही में हो गया है, जिसे पद्मश्री भी प्राप्त था, वह किस खेल किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो याद रखेंगे वह एक डॉक्टर थे। संजय गांधी जैविक उद्यान में ऑनलाइन टिकट बुकिंग सात दिन पूर्व बुकिंग, मतलब सात दिन पहले बुकिंग कर सकते हैं। ऑनलाइन टिकट बुकिंग सुविधा शुरू हुई है। बताएं कि किस वर्ष पटना जू का गोल्डन जुबली मनाया गया है? पटना जू का गोल्डन जुबली 2023 में मनाया गया है। आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर शरद कुमार यादव द्वारा हाल ही में लॉन्च किए गए Bihar के पहले ह्यूमनॉइड रोबोट का नाम क्या है? तो रोबोट का नाम है सुमेध। सुमेध एक रोबोट है, ठीक है, जिसे प्रोफेसर शरद कुमार यादव द्वारा हाल ही में लॉन्च किया गया है और यह Bihar का पहला रोबोट है, ह्यूमनॉइड है, जिसका नाम है सुमेध। तो इसे भी आप याद रखेंगे।
किस राज्य की टीम हाल ही में नेशनल स्कूल गेम्स चैंपियन 2023-24 में रग्बी सेवन एस प्रतियोगिता में अंडर 17 और अंडर 19 बालक और बालिका दोनों वर्ग में चैंपियन हासिल चैंपियनशिप का खिताब हासिल किया है? तो वह राज्य है Bihar. वीवीआई क्वेश्चन इसे कर लीजिए, इसे भी आपको वीवीआई समझ के याद रखना होगा। उसकी कई वजह है। उसका पहला वजह यह है कि रग्बी का जो अंडर 17 और अंडर 19 का जो खिताब था दोनों ही Bihar ने जीता है और बालक और बालिकाओं के दोनों ही संवर्ग में, दोनों ही वर्गों में जो जीता है, विजेता रहा है, वह Bihar रहा है। इसलिए इस क्वेश्चन को आपको याद रखना होगा Bihar स्पेशल के माध्यम से। हालिया जारी एक रिपोर्ट के अनुसार आयुष्मान भारत योजना के तहत गोल्डन कार्ड बनाने में Bihar का कौन सा जिला राज्य में पहले स्थान पर है? तो मुजफ्फरपुर जिला पहले स्थान पर है। मुजफ्फरपुर जिला के द्वारा ही सबसे ज़्यादा गोल्डन कार्ड बनाया गया है आयुष्मान भारत के अंतर्गत। 4 मई 2024 को Bihar के किस जिले का एक सौ इक्यावनवां स्थापना दिवस मनाया गया है? तो भागलपुर जिले का। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन विभाग Bihar की सचिव कौन है जिन्होंने इंडोनेशिया में आयोजित प्रतिष्ठित जकार्ता फ्यूचर्ड फ्यूचर्स फोरम को संबोधित किया है? तो वह है वंदना प्रेयसी। वंदना प्रेयसी ज, जकार्ता फ्यूचर फोरम में संबोधित दिया संबोधन दिया है। Bihar म्यूजियम द्वारा Bihar के पद्मश्री कलाकार नाम से एक पुस्तक प्रकाशित किया गया है। इस पुस्तक में Bihar के कितने पद्मश्री प्राप्त कलाकारों की कहानी को बयां किया गया है? तो इसमें पंद्रह कलाकारों को वर्णन किया गया है। Bihar के पद्मश्री कलाकार नाम से जो बुक है उसमें पंद्रह कलाकारों का वर्णन है। Bihar state power holding company limited की हालिया रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य स्मार्ट प्रीपेड मीटर इंस्टॉल करने में भारत में अव्वल है? तो वह राज्य Bihar है।
अठारहवीं लोकसभा चुनाव 2024 किन राज्यों में सात चरणों में संपन्न हुआ? तो यह सिर्फ तीन राज्यों में सात चरणों में हुआ था। वह राज्य हैं उत्तर प्रदेश, Bihar और पश्चिम बंगाल। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है क्योंकि सात चरण के जो इलेक्शन था जिनमें उत्तर प्रदेश, Bihar और पश्चिम बंगाल में टोटल सातों चरण में इलेक्शन हुआ है। बच्चों की भरण पोषण के लिए ससुराल से, ससुराल मतलब पत्नी के पैतृक घर से पैसे की मांग दहेज नहीं है। यह अहम फैसला हाल ही में किस हाईकोर्ट ने सुनाया है? यह पटना हाईकोर्ट ने यह फैसला दिया है। जैसा कि आप पहले भी जानते होंगे कि जब भी वाइफ हस्बैंड में कोई भी प्रॉब्लम होता है तो लड़कियां ज़्यादातर जो केस करती है वह दहेज की केस करती है। डॉरी से रिलेटेड केस होता है कि मुझसे दहेज मांगा जा रहा था और जिसकी वजह से हमें प्रताड़ित किया जा रहा है। लेकिन यहाँ पर डौरी को जो वकील थे उन्होंने यदि डौरी डौरी के जगह यदि बच्चों की लालन पालन के लिए यदि पैसा मांगा जाता है बच्चों के भरण पोषण के लिए तो वह डौरी नहीं है या दहेज नहीं है। इस तरह के फैसला दिया है। देख सकते हैं साफ साफ लिखा है, बच्चों की भरण पोषण के लिए ससुराल से पैसा मांगना दहेज नहीं है और इस पर कोई केस नहीं किया जा सकता है, वह यह मांग सकता है। Bihar के किस प्रसिद्ध सामाजिक उद्यमी को वर्ल्ड इकोनॉमी फोरम ने वर्ष 2024 का यंग ग्लोबल लीडर घोषित किया है? तो यह है शरद विवेक सागर। शरद विवेक सागर जी को 2024 का young global leader World Economy Forum द्वारा घोषित किया गया है। भारतीय खेल प्राधिकरण एवं भारतीय तैराकी महासंघ के सौजन्य से पटना में आयोजित खेलो इंडिया अस्मिता जूनियर महिला तैराकी प्रतियोगिता में किस खिलाड़ी ने एक स्वर्ण और दो रजत पदक हासिल किए हैं? तो वह खिलाड़ी हैं कात्यायनी सिंह। Bihar पंचायती राज विभाग द्वारा हालिया जारी एक निर्देश के अनुसार कितने महीनों तक जेल में रहने वाले व्यक्तियों को पंचायत स्तरीय चुनाव से वंचित कर दिया गया है? छः महीने या अधिक से छः महीना या अधिक, छः महीना या छः महीना से अधिक तक यदि आप जेल में रहे हैं तो आपको पंचायत के जो त्रिस्तरीय चुनाव है उससे आपको वंचित कर दिया जाएगा। आप पंचायत का इलेक्शन नहीं लड़ सकते हैं, जिसमें मुखिया, सरपंच, वार्ड वार्ड सदस्य, जिला परिषद और पंचायत समिति, इनमें से किसी भी के लिए किसी भी पोस्ट के लिए कह सकते हैं कि आप इलेक्शन नहीं लड़ सकते हैं। लेकिन यदि आप कितनी बड़े भी दोषी हैं तो आप सांसद का इलेक्शन लड़ सकते हैं, विधायक का इलेक्शन लड़ सकते हैं। उसके लिए है कि जब तक कि आपको कोर्ट आपको पाँच साल से ज़्यादा की सज़ा न सुना दे तब तक आप लड़ते रहेंगे और जीत करके सांसद या विधानसभा में बैठते रहेंगे। तो ये है। लेकिन मुखिया सरपंच बनने के लिए छः महीना या छः महीना से अधिक का आपका जेल हो चुका है, आप जेल में रह चुके हैं, तो आप यह इलेक्शन नहीं लड़ सकते हैं। Bihar के किस जिले की Meera Kumari world shooting para sport world cup 2024 के लिए भारतीय पैरा शूटिंग टीम की कोच नियुक्त की गई हैं? यह पूर्णिया जिले की हैं। लोकसभा चुनाव के पहले चरण में 21 राज्यों में 102 सीटों पर कुल 68.29% वोटिंग हुई है। बताएं कि सबसे कम वोटिंग कहाँ हुई है? तो सबसे वोट की कम वोटिंग Bihar में हुई है। जैसा कि आप जानते होंगे कि एजुकेशन में भी Bihar सबसे नीचे हैं, गरीबी में भी Bihar की हालात वैसी ही हैं और वोटिंग में भी हम सबसे कम वोटिंग करते हैं। उसके कई रीजन हैं। पहला रीजन तो यही है कि हम में शिक्षा की कमी है, हम अपने अधिकार को समझ ही नहीं पाते हैं, हम अपने वोट के अधिकार को समझ नहीं पाते हैं। और दूसरी चीज़ है कि दूसरी वजह आपको ये भी है कि Bihar के ज़्यादातर लोग जो यंग हैं, जो वोट दे सकते थे, वो Bihar से बाहर अपनी जॉब या अपने रोजगार के लिए Bihar से बाहर रहते हैं। Bihar के मौजूदा मौजूदा राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर किस राज्य के निवासी हैं, जिसके द्वारा हाल ही हाल ही में हिमालय ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन के चेयरमैन डॉक्टर उमा शंकर को सम्मानित किया गया है? तो ये गोवा के हैं। सिंपल से क्वेश्चन है, Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर गोवा के बिलोंग्स करते हैं, वह गोवा के हैं। तेईस अप्रैल 2024 को वीर कुंवर सिंह की एक सौ छियासठवीं पुण्यतिथि मनाई गई है। बताएं कि अठारह सत्तावन के विद्रोह के दौरान किस अंग्रेज अधिकारी ने उन्हें मिलने के लिए पटना आमंत्रित किए थे? तो वह अंग्रेज अधिकारी था विलियम टेलर। विलियम टेलर ने वीर कुंवर सिंह को पटना में मिलने के लिए आमंत्रित किया था।
पाटलिपुत्र खेल परिसंघ पाटलिपुत्र खेल परिसर कंकड़बाग में आयोजित सड़सठवीं नेशनल स्कूल गेम्स एथलेटिक्स 2024 अंडर 17 का है के विजेता से संबंधित कौन कथन सत्य है? इसमें बालक वर्ग का जो विजेता रहा है वह है महाराष्ट्र, यह सच है, यही आंसर है। हाल ही में दरभंगा में आयोजित पूर्वी क्षेत्र अंतर विश्वविद्यालय हैंडबॉल पुरुष प्रतियोगिता में कौन सा विश्वविद्यालय पहले स्थान पर रही है? तो वह विश्वविद्यालय है ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय दरभंगा। हालिया जारी एक रिपोर्ट के अनुसार Bihar का कौन सा जिला पासपोर्ट जारी करने में राज्य में अव्वल रहा है? तो वह जिला है सिवान। जैसे कि आप जानते भी होंगे, सिवान के ज़्यादातर लोग फॉरेन में रहते हैं, विदेश जाते हैं कमाने के लिए, रोजगार के लिए। लोकसभा चुनाव 2024 के मद्देनज़र चुनाव से संबंधित सारी जानकारी उपलब्ध कराने के उद्देश्य से दरभंगा के डीएम राजीव रोशन ने कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? इस मोबाइल ऐप का नाम है दरभंगा मतदान केंद्र। दरभंगा मतदान केंद्र के नाम से दरभंगा के ही डीएम राजीव रोशन ने एक ऐप लॉन्च किया था लोकसभा चुनाव 2024 को मद्देनज़र रखते हुए। तो यहाँ पर हमारा यह पचास इक्यावन से लेकर के हंड्रेड तक का जो question MCQ Bihar current affairs का था यह कंप्लीट हो गया है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में 101 से लेकर के 150 तक के Bihar Current Affairs का स्टडी करेंगे। और यदि आप हमारा पिछले वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो उसे ज़रूर देख लें, जिसमें एक से लेकर के 50 तक के MCQ Bihar special current affairs का वीडियो अपलोड हो चुका है।
यदि यह वीडियो आपको यूजफुल लगा हो तो उसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए। और आप इस चैनल पर नए हैं और इसी तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।